बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि राखी जी एडमिट है हॉस्पिटल में और काफी उनकी स्थिति अभी क्रिटिकल है कल हम लोग राज से हम लोग हॉस्पिटल में हैं अभी उनके ब्रदर और कुछ रिलेटिव आया हैं तो मैं आया हूँ और आप लोगों को अपडेट क्योंकि बहुत सारे कॉल आ रहे थे तो अपडेट करने के लिए मैं आया हूँ काफी उनकी स्थिति खराब है उनको लाइक कल हम लोग करीब आठ बजे के करीब हम लोग शूटिंग पे जा रहे थे और रास्ते में उनको काफी सीवियर पेन फील हुआ और दो ती दीज से वो कंपलेंड कर रही थी कि उनके चेस्ट में पेन है बट कल रात में उनको कंपलेंड था कि वो हाथ भी उपर नहीं उठा पा रही है और सेंटर में दर्ध हो रहा है और कल उनकी कंडिशन काफी खराब हो गई तो आम लोग फिर मैं रस्ते में जहां भ सर सीधा सवाल में पूछना चाहोगा आपसे क्या हार्ट अटेक आया है आप कंफर्म करना चाहिए देखिये हार्ट अब डॉक्टर ही बता पाएगा क्योंकि कल डॉक्टर ने अभी तक कॉंसलिडेटेड रिपोर्ट कुछ भी हमें नहीं दिया अभी कंटिनिवस हमारी बा कि अजल रहा है उनका और क्योंकि मुझे जहां तक टेकनिकल ट्रम पता है कि एकार कुछ मेजr रहता तो इको होता है को के बाद ऐस्ट गर्फी रहा है तो आप लिखा कि पेन आया हुआ तो क्या हार्ट में पेन हुआ तो क्या है डॉक्टर तब ही बता देते हैं कि नॉमर इसलिए क्योंकि उनकी स्थिति अभी क्रिटिकल है अभी अभी नॉर्मल इस्थिति नहीं हुए जिसके वज़े से डॉक्टर अभी बहुत सारी चीजे चेक कर रहा है उनके पेट में भी शायद फैब्रोइट का कुछ बड़ा सा ये निकला है जो की कैंसर का वो लो कह रहा है कि शायद उसके वज़े से भी उनको प्रावलम हुई है तो वो सारी चीजे अभी इंविस्टिगेट कर रहा है अभी तक फाइनल मुझे कोई कंफर्मिशन आया नहीं है कि क्या है अभी तक उनकी स्थिति क्रिटिकल बनी हुई है लेकिन आप ये कह रहे हैं कि उनकी हिस्ट कि ईसके लेकिन हम अपीट में कुछ बड़ा सा गॉला है और उसके लिए उन्होंने अे काइनसर पर नोरे वालम ह्ला यह उसी में यूटरां में कि हमक्तू"... और उसके लिए उन्होंने भेजा है वर्दर तन से मैं भी तो पता नहीं क्योंकि कहां भेजा गया है嗎 तो लाइक अभी तो लोग क्लेक्ट किये हैं सैंपल और अभी उनको एक्जामिनेशन में रखा है इसके बाद आप होस्पिटल में नहीं बता पाऊंगा क्योंकि बहुत सारे लोग मीडिया में वहां पहुंच जाएंगे जो कि डॉक्टर ने अभी इस्टिकली मना किया है बह आपने सीटी तरह से दो बिमारी के आपने बात्चीत का बता दिये एक तो कि बच्चेदानी में काफी प्रॉब्लम आ रहा है तो खहिना चाहिए क्या बच्चेदानी को निकाला जा सकता है क्या प्रॉब्लम है क्या कैंसर के तरफ से एक इसारा आप कर रहे हैं राकी सावन लेकिन अभी उनकी सिर्टी क्रिटिकल बनी हुई है क्योंकि उनके पेट में सब्सक्राइब कर सकते हैं कि क्योंकि नहीं कुछ नहीं बता है क्योंकि दॉक्टर कॉंसलिटेटर रिपोर्ट नहीं सब्मिट करेगा तो हम लोग नहीं बता सकते हैं कि क्या है बट हाँ अभी उनकी स्थिती थोड़ी सी क्रिटिकल बनी हुई है क्योंकि बहुत सारी चीजे हैं और कहीं ना कहीं मुझे यह लगता है यह मेरा परसनल मानना है कि मुझे कहीं ना कहीं यह लगता है कि यह जो इनकी स्थिती एक साल के अंतराल में खराब हुई है मैंने जब मैं बिग बॉस में था उस दोरान भी राखी की टेस्ट हुई थी पूरा क्योंकि बिग बॉस में ये प्रोसीजर होता है सारे टेस्ट होते हैं उसमें राखी आल राइट थी और ये जितने भी उसके सिंटम बिगड़े हैं वो एक साल में बिगड़े हैं और कहीं न कहीं मेरा सक है कि राखी जो क्लेम की है मेडिया में कि हां मुझे मार पड़ती थी मुझे मारता था और ये कहीं न कहीं मेरा डारेक्ट इशारा है मैं हाइट वाला बात नहीं करता है मैं डारेक्ट बोलता हूं कि कहीं न कहीं उनको मार पड़ी है और वो अंद्रू तो क्या हम समझ सकते कि बच्चेदानी को लेकर काफी परिशानी है राकी को अभी आप वो बताईए कि यह जब राखी काफी पॉंट्रवर्सी चर रहे थी आप तब नहीं ते लेकिन मेंने इंटर्व्यू किया तो डॉक्तर का तो यूर बच्चेदानी को लेकर काफी प्रॉ देखिये मीडिया को घुमाने का मेरा कोई शौक नहीं है और रही बाद कि मैं इस परस बताता हूं बच्चेदानी और जो भी आलेगेशन उसमें लगाए गये थे वो दिमाग का फितुर है ऐसे बंदे को मैं तो बोलूगा कि अधर और जो भी डॉक्तर जो बता रहे है जो बच्चेदानी का देखिये कोई भी चीज जो चीज मेरे पास information नहीं है मैं उस पर बोलना नहीं चाहूंगा क्योंकि बच्चेदानी का और यह सब बहुत private पार्ट है अगर आपके पास पूरे source of information है तो आपको दिखाईए क्योंकि मैं उसमें नहीं बोल सकता हूं क्योंकि मैं वहाँ पे था जब यह procedure चल रहा था तो मैं वहाँ पे था तो operation कब तक होगा तो tumor को निकालना पड़ेगा क्योंकि अगर वो tumor को निकालानी तो cancer बन सकता है तो इसी के लिए operation के लिए ही doctor उसकी तयारी कर रहे है और अभी उनके बहुत सारे test चल रहे है doctor जब भी suggest करेंगे को उनका operation EC state में हो वो हो का क्या financially राकी है अभी राकी के पास financially की case के लिए काफी पैसे लगेगे तो क्या राकी के लिए कोई donation मांगा जाए कि राकी कि पिछले एक साल से काफी bankrupt है राकी क्या गेना चाहिए अभी तो financially हम लोग बता नहीं सकते है कि कहां से हम लोग बट अफकोस लाइक जहां राकी के साथ बुरे लोग थे वहां पर अच्छे लोग भी है तो अफकोस मैं जानता हूं कि राकी को इतने करोडों जनता का support है अफकोस मैं भी एक fan हूं तो अफकोस हम लोग सभी support करेंगे थांक्यू सब्सक्राइब निकलेगा डॉक्तर में को हमें डॉक्तर चाहिए जो डॉक्तर हमें बताए पूरा डॉक्तर जो भी है वो बताएगा बहुत जल्दी पहले इस्तिती उनकी थोड़ी से स्टीबल हो जाएं तो फिर हम लोग इस पर डॉक्तर का इंटर्व्यू चाहिए हमें देखिए मैं तो यह बोलूगा कि जितने फैन परिशान हुए हैं बस आप लोग विश कीजिए क्योंकि यह कोई जोग का मुद्दा नहीं है देखिए राकी ने ऐसी अपनी इमेज बना ली है देखिए कि जिसमें लोगों को लगता है कि वो कुछ भी कर रही है ड्रामा है यह है मैं आप से सीधा मैं बहुत बलंट हूं बोलने में और मैं किसी से डरता नहीं हूँ तो मैं आपको बहुत बोलूंगा कि राकी जो है अगर क्रिटिकल में है तो बेडिया आया बेडिया वाला कहानी उसके साथ हमेशा रिपीच होता है जब एडिया सच में आया तो उसके पास उसकी बातों पर कोई यकीन नहीं करता है तो यहां पर सीन वही हुआ है अभी क्या है वह सच में है तो लोग उनको लगता है कि आदे लोगों को लगता है कांट्रोवर्सी कर रही है तो आज आप से जानना चाहेंगे एक खबर आई हमारे बीच में राखी जी को लेके राखी सावन जी को लेके कि उनकी तब जो है थोड़ी दिन नासाज चल रही है क्या कुछ है पूरा मामला बताएंगे तेकि राखी दो तीन दिन से कंप्लेंड कर रही थी कि उसके चेस्ट करहिए रही ही दो बटकल ये सीविएर हो गया और जब कार में काफी उनको प्रोब्लम होने लगा तो वहाँ इमिडेट में नजदिक के हॉस्पिटल में मैं उनको आडमिट कराया क्या लग रहा है आपको यह सारी जो समस्यां उनके साथ हो रही है जो भी फिशिकली इसूस देखने को मिल रहा है क्या वज़य है उसके पीछे क्या रीजन लग रहा है पहले से कोई सिम्टम्स थे या फिर कोई अचानक से कुछी सामने निकल गई है देखिए पहले से कोई भी सिम्टम नहीं थे क्योंकि मैं जहां तक राखी को जानता हूँ जब बिग बॉस के दौरान हम लोग गए थे तो वो काफी तंदरुस थी है और यह सारे सिम्टम्स आये हैं उसको कैस्केडिंग इफेक्ट कह सकते हैं उसको परसनली बहुत तोड़ा गया है जो भी क्लेम की है कि मारपीट भी मेरे साथ हुई है और फिर से उसको सारी को मेंटल हराश्मेंट हुआ है काफी सारी चीजे उसके पैसे ले लिए गया है उसकी माँ चली गई तो यह सारे जो हैं मिलके एफेक्ट किये हैं और इनसान के और अभी राखी के लाइक मैं काफी कोशिश के बाद राखी को वापस से कुछ ट्रैक पे लाया हूँ और कुछ दिन में आप देखा कि आप वह हस रही थी या कोई भी लाइक चीजे नॉर्मल थी बट अचानक से लगता है कि उनका सरीर अभी शायद एफेक्ट हो रहा है यह सारी चीजे राखी का अंदाज ऐसा रहा है कि हमेशा जो फैन्स रहते हैं ऐसी ख़बर आना उनके बीच में बहुत शॉकिंग है क्योंकि कोई बिलीव करने को रेडी ने कभी कई बार हासी मजाग भी रहता है कोई बीच में कुछ ऐसे सेलेबरिटी स्टंट भी हुए हैं जिसके बाद से लोग इसको बिलीव नहीं कर पाते हैं पूरे मामले के एक बार जानकारी देजिए क्या एक्शुली कंडिशन है और इशु क्या है देखिए अगर पॉब्लिसिटी स्टंट रहता तो मैं इनवल्व नहीं रहता मैं अपने लाइक मेरे लिए पॉब्लिसिटी स्टंट कोई म कहना पड़ा और उनके मेसेंजर के रूप में मुझे आना पड़ा क्योंकि बहुत सारे फैन बहुत सारे इंडस्ट्री को लोग भी परिशान थे और सभी लोगों का फोन आ रहा था बराबर तो यह सीवियर है बहुत सारी चीजे सीरियस हैं जिसके वज़े से हम लोगों को शेयर करना पड़ रहा है इसलिए हम लोग हॉस्पीटल भी नहीं बता रहे हैं क्योंकि हॉस्पीटल बता देने के बाद वहां पर हमें मेरे लिए इंपॉर्टेंट है राखी रिकवर हो जाया राधर दान की कोई पब्लिसिटी करूंगा है फाइनेंस की भी बात करें तो सब्सक्राइब नहीं है उसको तो काफी फैनेंशली सभी लोग जानते हैं कि फैनेनशली उसको चीट किया गया है उसके सारे पैस्षे पास क्या है ये तो अभी बात की बात हैं क्योंकि जब डिस्चार्ज होगी तब हम लोग डिसक्राइब करेंगे इतना बोलूँगा कि उसके साथ बुरे लोग थे तो कम सकम अच्छे लोग भी हैं जो उसको हमेशा राखी को सपोर्ट करते हैं, प्यार करते हैं जैसा कि आपने बताए कि उनके साथ एक हैरेस्मेंट जीजों चीजों हो चुकी है पास्ट में क्या recovery के बाद कई ने कई उन चीजों पर कारवाई की जाएगी आप लोग उन चीजों पर ध्यान दोगे फिर वापस से जी बिलकुल मैं तो मेरा मानना है कि हमें उन चीजों पर कारवाई करनी चाहिए क्योंकि ये गलत है इसा नहीं है क्योंकि दर्द है तो दर्द है सभी राखी सावंद भी एक इनसान है उसको भी मार पढ़ने पर दर्द होता है उसको भी तकलीफ होने पर दर्द होता है अब तो यह तो पहले तो कंफर्म हो जाए कि हम लोग जो यह सारा स्टेटमें राखी के ओर से होना चाहिए और राखी का राइट्स बनता है किसी पर एक्षिन लेने का क्योंकि यह उसका राइट्स है अफकोर्स राखी जहां भी मेरा सपोर्ट मांगेंगी आम अल्वेस देर लास्ली एक बर फैंस और व्यूवर्स को अपडेट कर जिए कि राखी की सिती अभी कैसी है उनके हेल्थ कंडिशन के बारें देखिए फैंस मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करूंगा राखी की सिती थोड़ी सी नाजुक बनी है अफकोर्स आप लोगों को ईश्वर से प जाए और जल्दी हमारे पीच में हस्ते-खलते वापस आजाएं थैंक यू जाए थैंक यू जो है